अभी तक हम देखते थे कि रस्सी का मास नहीं होता था, रस्सी को हम मासलेस स्ट्रिंग बोलते थे। लेकिन अगर रस्सी का कुछ मास है तो उसमें कैलकुलेशन किस तरीके से होंगी। मान लो हमें पूछा है कि इस जगह पे, है ना, इस रस्सी की लेंथ दे दी है, लेट से इसकी टोटल लेंथ है कैपिटल एल, उसको मैं बोल देता हूँ या फिर स्मॉल एल ही बोल देता हूँ, मेरी मर्जी मैं कुछ भी बोलूँ, हा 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 हा। और यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर, है ना, इसमें कुछ टेंशन होगी टी। वो टेंशन टी कितनी है मुझे ये पता करना है। पहली बात तो इसमें टेंशन क्यों होगी, क्योंकि इस पॉइंट से नीचे का कुछ रस्सी है, उसका कुछ वज़न है, वज़न है तो वो नीचे खिंच रही होगी, तो ये उसको ऊपर खींच के रखी है, इसलिए वो नीचे नहीं जा रही, तो टेंशन तो वहाँ पर है। अच्छा, रस्सी का टोटल मास था एम, तो इसको किस तरीके से सॉल्व करोगे? देखो इसको सॉल्व करना बहुत ही आसान है। यहाँ पर कुछ टेंशन है तो पहले तो इस पार्ट का मुझे मास पता करना पड़ेगा, है। तो अगर मेरे पास एल लेंथ होती है, एल लेंथ में मास आता है एम, तो वन लेंथ में हमारे पास मास की वैल्यू आ जाती है mass divided by L. X length में हमारे पास मास आ जाता है X into M divided by L. ये हमारे पास मास आ गया इस पोर्शन का। इसको आप इस तरीके से भी बोल सकते हो, this is equal to lambda times X. यहाँ पे लेमडा क्या होता है, लेमडा होता है हमारे पास लीनियर मास डेंसिटी, और उसकी वैल्यू आ चुकी है M divided by length, total mass divided by total length, वो लीनियर मास डेंसिटी आ गई। ये क्वेश्चन में बोला होगा कि लीनियर मास डेंसिटी यहाँ पे बेसिकली यूनिफॉर्मली मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, तभी ऐसा होगा, ठीक है। ऑलराइट, तो अब यहाँ पर हम इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं। हमारी रस्सी का रस्सी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाओगे तो इसके ऊपर नीचे लग रहा होगा एम जी, ऊपर की तरफ यहाँ पे लग रहा होगा tension T. M G is equal to tension T. T की वैल्यू कितनी आ जाती है एम, एम की वैल्यू है हमारे पास M upon L times X multiplied by G, which is equal to M G into X by L. इस तरीके से आप देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल था। एक्स की वैल्यू ज़ीरो रख दो, ज़ीरो आ जाएगी। एक्स की वैल्यू टोटल एल रख दो तो यहाँ पर कैपिटल एम जी हमारे पास आंसर आ जाता है टेंशन का। इसी का एक और वेरिएशन हो सकता है। मान लो हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से फ्लोर है और अब रस्सी कुछ इस तरीके से पड़ी हुई है और रस्सी का अगेन मास है एम, यहाँ पर है लेंथ एल, और यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर इस जगह पे कुछ टेंशन होगी टी। अगर मैंने इधर लगाया फोर्स एफ, तो किस तरीके से पता करोगे टेंशन टी? अगेन आपको सेम चीज़ करनी है, इसका मास पता कर लो। पहले तो इस पूरे का एक्सेलरेशन आपको पता करना पड़ेगा, है ना। इसका इधर पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाती है एफ डिवाइडेड बाय एम। और अब इतने छोटे से पार्ट के लिए अगर मैं कंसिडर करूँ तो इस छोटे से पार्ट के लिए मास की वैल्यू हो जाएगी लेमडा टाइम्स एक्स। लेमडा क्या होती है? लीनियर मास डेंसिटी, जिसकी वैल्यू हो जाएगी एम डिवाइडेड बाय एल, तो हो जाएगा M divided by L times X.
अच्छा, यहाँ पे जो टेंशन है मैं लिख सकता हूँ टेंशन इज इक्वल टू इसका छोटे से मास टाइम्स एक्सेलरेशन। तो हमारे पास टेंशन की वैल्यू आ जाती है tension is equal to M times A which is equal to M upon L times X into acceleration की वैल्यू कितनी आई है, एफ डिवाइडेड बाय एम, है ना। ये हम पहले ही पता कर चुके थे, acceleration is equal to F by M. यहाँ पर देखो एम से एम इस तरीके से कट जाता है, हमारे पास टेंशन की वैल्यू आ जाती है F into X upon L. Similar सा ही रिजल्ट है, यहाँ पे था X upon L into M G, यहाँ पर क्योंकि एम जी लग रहा था, यहाँ पर X upon L into F है क्योंकि यहाँ पर एफ लग रहा था। इस तरीके से आपको देखना आना चाहिए किस तरीके से हम कहाँ से पार्ट्स ले रहे हैं और किस तरीके से टेंशन को कैलकुलेट करना है। ये बहुत अच्छा सवाल है। Two blocks of mass m1 is equal to 20 and m2 is equal to 12 kilogram are connected by a metal rod of mass 8 kilogram. तो इस मेटल रॉड का वजन है 8 kilogram. The system is pulled vertically up by applying a force of 480 Newton as shown in the figure. The tension at the middle point of the rod is, अब middle point of the rod ये है मिडिल पॉइंट। यहाँ पर टेंशन कैसे पता करोगे? पहली बात तो देखो m2 की वैल्यू कितनी दी हुई है, मैं सारे वैल्यूज़ लिख देता हूँ। इसकी वैल्यू है 12 kg, ये है हमारे पास 20 kg और बीच में हमारे पास इसका वज़न कितना है 8 किलोग्राम। तो इस पॉइंट से ऊपर वाला होगा वो होगा 4 किलोग्राम, नीचे वाला होगा 4 किलोग्राम। तो इसको आप इस तरीके से दो सिस्टम में ब्रेक कर सकते हो, यहाँ पर इस तरीके से, है ना। ये नीचे वाला बन जाता है हमारे पास 12 plus four which is equal to twelve plus four is equal to twelve plus four is equal to sixteen kilogram, और ऊपर वाला बन जाता है 20 plus four is equal to 24 kilogram. अब ये 24 किलोग्राम का ये ब्लॉक है, ये है हमारे पास 16 किलोग्राम का ब्लॉक। इसको अगर मैं 480 न्यूटन का ऊपर फोर्स लगाता हूँ, 480 न्यूटन, तो यहाँ पर टेंशन कितनी होगी अब आपको पता करना है। और ये दोनों सिस्टम इक्विवेलेंट है ना, टेंशन की वैल्यू कितनी है पता करिए, वीडियो को पॉज करिए, सॉल्व करो, पहले एक्सेलरेशन पता करो, फिर टेंशन निकल जाएगी। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। कैसे आया? यहाँ पर देखो एक चीज़ मैंने नहीं बताई थी कि यहाँ पर ग्रेविटी भी लग रही होगी। क्लियरली लिखा है वर्टिकली ऊपर खींच रहे हैं, वर्टिकली ऊपर खींच रहे हैं तो इस पर नीचे की तरफ एमजी भी लगा होगा। तो यहाँ पर हम पहले इनके एफबीडी बना लेते हैं। ये था हमारा 24 किलोग्राम का इक्विवेलेंट मास, इसके ऊपर ऊपर की तरफ फोर्स लगा है 480 न्यूटन, नीचे की तरफ इस पर फोर्स लगी है एक टेंशन टी, जो हमारे इस वाले ब्लॉक के ऊपर भी लगी है इस तरीके से टेंशन टी, टी तो बराबर ही लगती है। और अब इन दोनों के ऊपर ग्रेविटी भी लगी होगी, इसके ऊपर ग्रेविटी कितनी लगी होगी?
24 किलोग्राम उसका मास था, तो जी की वैल्यू 10 मान लेते हैं तो वो आ जाता है 240 न्यूटन। हमारे पास नीचे ग्रेविटी लगी है, इस पर भी ग्रेविटी लगी होगी। 16 किलोग्राम मास था तो इक्विवेलेंट हम लिख सकते हैं 160 न्यूटन, यहाँ पर एम जी लग गया ये, है ना, this is M G, this is M G. अब पहले हमें इसका एक्सेलरेशन पता करना पड़ेगा इस पूरे सिस्टम का। तो अगर इस पूरे को आप एक सिस्टम मानो तो एक्सटर्नल फोर्सेस कितने लग रहे हैं, एक ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। ये दोनों टेंशन तो इंटरनल फोर्सेस हैं, कैंसिल आउट हो जाने वाली हैं। तो यहाँ पर हमारे पास पहली इक्वेशन आ जाती है 480 minus 240 minus 160 is going to be equal to mass times acceleration. Mass किसका आएगा, पूरे सिस्टम का। कितना मास है सिस्टम का, मास है देखो 24 and 16 K G is equal to, यहाँ पे आ जाता है 24 plus 16 times acceleration. Left hand side पे वैल्यू आती है मुझे दिख रही है 80 is going to be equal to 40 A. यहाँ से पता चलता है acceleration is equal to 2 metre per second square. बहुत ही सिंपल आ गया। अब एक बार एक्सेलरेशन आ चुका है तो अब बड़ी आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हो इसके ऊपर, है ना। टेंशन यहाँ से मुझे सीधे पता चल जाएगी या फिर यहाँ से भी देख सकते हो। लिख देते हैं, ऊपर वाले का करता हूँ मैं 480 minus 240 minus tension is equal to mass कितना है उसका 24 टाइम्स एक्सेलरेशन की वैल्यू है, ए लिखता हूँ अभी मैं। तो यहाँ से वैल्यू आती है 480 माइनस 240 करोगे तो ये बचता है 240 minus 24 into 2 is going to be tension. यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाती है 240 minus 48 is equal to tension which is equal to 192 newton. Option number D is the correct answer. अगर आपको इस तरीके से नहीं करना, आप छोटे वाले में भी लगाओगे तो सेम चीज़ आ जाएगी। देखो T minus one sixty is equal to sixteen into two, T is equal to one sixty plus sixteen into two is equal to one ninety two newton. इस तरीके से भी सेम ही आंसर आता है। इस तरीके से क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हो। A uniform metal chain of mass m and length L passes over a massless and frictionless pulley. It is released from rest with a part of its length L hanging on one side and the rest of its length L minus L is hanging on the other side of the pulley. At a certain point of time, the acceleration of the chain is g by 2. The value of L by L is. तो यहाँ पर हमारे पास मान लो पहले तो ये वाली जो लेंथ है ना, यहाँ से यहाँ तक ये वाली लेंथ है स्मॉल एल, तो यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ हो जाती है वो कितनी होती है, capital L minus small L. Alright, अब बताओ इसके ऊपर नेट फोर्सेस किस तरफ लग रहे हैं और ये किस तरफ सरकने वाली है। देखो इसके ऊपर कुछ इधर फोर्स लगा होगा एम जी, लेकिन पूरा मास नीचे की तरफ तो नहीं है, है ना। मास तो इस तरीके से यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है इस तरीके से, लेकिन जितना भी है अगर मैं इस सेगमेंट को देखूं और इस सेगमेंट को देखूं, अगर मैं रस्सी को, इस चेन को यहाँ से काट दिया होता, ये होता ही नहीं पार्ट, तो ये परफेक्टली सिमेट्रिक सिचुएशन हो जाती है, ये बैलेंस्ड है, इसके ऊपर कोई नेट फोर्स नहीं होता, ये रेस्ट कर रही होती है आराम से, है ना। तो इसको यहाँ पे समझने की बात ये कि इतना सा जो पार्ट है सिर्फ यही इस पर पुलिंग फोर्स लगा रहा है, इसी के कारण पूरे मास पे एक्सेलरेशन आएगा। आप इसको इस तरीके से अप्रोच करना है। तो अब ये यूनिफॉर्म लेंथ की, यूनिफॉर्म लीनियर मास डेंसिटी है, तो आप बताओ इसका मास कितना होगा। इसका मास हमें अगर एम दिया हुआ है तो पता करो, यहाँ पे लेमडा वगैरह निकालो, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। कैसे आया देखते हैं। देखो अगर ये वाली लेंथ है एल, तो ये वाली लेंथ भी हो जाती है एल, तो ये जो बची हुई लेंथ बचती है, ये बची हुई लेंथ कितनी हो जाती है, ये हो जाती है हमारी एल माइनस टू एल, है ना। पूरी लेंथ एल थी, ये है एल, ये भी है एल, तो ये हो जाती है L minus two L. Alright, इसका मास कितना होगा, देखो इसका मास हो जाएगा, mass will be equal to linear mass density lambda multiplied by उसकी लेंथ कितनी है, capital L minus two L, जहाँ पर लेमडा की वैल्यू लीनियर मास डेंसिटी कितनी हो जाएगी, मास पर यूनिट लेंथ। ये बहुत ही सिंपल। अच्छा अब हमें पता चल गया M G is equal to, sorry sorry sorry, इसको एम, इसको छोटा बोलो, इसको मैं एम डैश बोल देता हूँ, है ना। ये एम डैश है, इसका मास है एम डैश इतने से का। एम डैश जी जो इसको नीचे की तरफ पुलिंग फोर्स है उसके कारण इसका पूरे का मास का इस तरफ एक्सेलरेशन है, which is equal to mass times acceleration. Alright, M dash की जगह ये वैल्यू को आप रख दोगे यहाँ पर तो क्या आ जाता है, लेमडा की जगह रखूँगा मैं एम डिवाइडेड बाय एल, है ना, यहाँ पर लेमडा आ गया into L minus two L, L minus two L times G is equal to mass times acceleration. Acceleration की वैल्यू हमें कितनी दी हुई है, जी बाय टू, ये हमें दिया हुआ है। अब देखो कितनी चीज़ें यहाँ पर कट जाएंगी, हमारे पास जी से जी कट गया, एम से एम कट गया, सीधे सीधे मुझे वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ से आ जाता है L minus two L is equal to L by two, यहाँ से आ जाता है L by two is equal to two L, और आ जाता है एल बाय एल, यही पूछा है ना, L by L will be equal to one by four. Option number B is correct answer.
एक और बहुत ही अच्छा सवाल, A system of 10 balls each of mass 2 kilogram are connected by a massless and unstretchable string. इस तरीके से the system is allowed to slip over the edge of a smooth table as shown in the figure. तो ये यहाँ से इस तरीके से सरकती जा रही है। Tension on the string between the seventh and the eighth ball when sixth ball just leaves the table. तो sixth ball leaves the table किधर से गिनती शुरू ही होगी? देखो यहाँ से ही होगी, 1 2 3 4 5 6, तभी तो ये सिक्स्थ बॉल अभी टेबल से निकल ली। ठीक है, तो हमें बताना है यहाँ पर अब सबके मास आपको 2 किलोग्राम दिए हुए हैं। ये बहुत ही अच्छा सवाल है, वीडियो को पॉज करो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। कैसे आया? पहले तो मैं यहाँ पर अगर ये 1 है, 2 है, 3 4 5 6 है, ये 7 है, ये 8 है, हमसे टेंशन पूछिए सेवन्थ और एट्थ स्ट्रिंग के बीच में। पहले तो मार्क कर दो, हमें यहाँ वाली टेंशन पता करनी है, दिस टेंशन टी। अब हम क्या करेंगे, पहले इसका पूरा एक्सेलरेशन पता कर लेते हैं। एक्सेलरेशन की वैल्यू के लिए मेरे पास नीचे की तरफ फोर्स तो सिर्फ ये 6 लगा रही है, है ना, तो मेरे पास फोर्स आ जाता है six M G is equal to mass total कितना है सिस्टम का, ten M times acceleration. Acceleration की यहाँ से वैल्यू आ जाती है acceleration is equal to three G upon five. ठीक, बहुत ही अच्छे। अब यहाँ पर देखो इस पूरे सिस्टम को, ये इस तरफ खिंच रहा है, इसका एक्सेलरेशन है थ्री जी अपॉन फाइव, यानी दिस इज फाइव। अब मैं लिख सकता हूँ tension is equal to mass times acceleration. यहाँ पर मास की जगह मैं लिखने वाला हूँ एक्चुअली थ्री इंटू टू किलोग्राम, है ना, क्योंकि इसका जो मास है थ्री इंटू टू किलोग्राम के बराबर है। अभी आप इसको पूरा एक सिस्टम यहाँ से मान सकते हो, है ना। थ्री इंटू टू एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई है हमारे पास, थ्री इंटू जी की वैल्यू है ten divided by five, this is going to be tension. इसको देख लो, ये कट जाता है 2, ये आ जाता है six into six which is equal to thirty six newton. हाँ, इतना सिंपल था इसका आंसर, दो लाइन, लिटरली दो लाइन का ये सवाल है। ये जो रस्सियों के टुकड़े का छोटा सा वीडियो आपने देखा, वो एक्चुअली एक टुकड़ा है एक बहुत ही अच्छे physics के crash course का, जिसमें हम एक महीने में दो-दो घंटे की क्लासेस करके पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट किया है with very important previous year questions and बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस। तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको ज़रूर चेकआउट करना। वहाँ पे कलरफुल हैंडमेड पीडीएफ notes भी मिल जाएंगे आपको, और कलरफुल हैंडमेड, अ, Graphics हैं जो मैंने खुद बनाए हैं, उससे आपको कॉन्सेप्ट ज़्यादा जल्दी समझ में आते हैं, विजुअलाइज अच्छा करोगे तो जल्दी समझ पाओगे। अ, वैसे मेरे Vlogging Channel का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, उसको भी ज़रूर देखना। साथ में मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस क्यूआर कोड को स्कैन करो, कुछ अमाउंट डोनेट करो, ताकि मैं और भी अच्छा कंटेंट आपके लिए बना करके ला पाऊँ। हम मिलेंगे अगले वीडियो में।